ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है। हम बात कर रहे हैं संतोष गंगवार जी, जो श्रम एवं रोजगार मंत्री हैं भारत सरकार में। गंगवार साहब, आपके बारे में कहा जाता है कि बरेली में, जैसा मैंने कहा भी ओपनिंग रिमार्क्स में, कि बरेली में आपकी लोकप्रियता कभी कम नहीं होती, सरकार किसी की भी हो, कांग्रेस केंद्र में शासन में रहे या एनडीए रहे। मैं ये जानना चाहता हूँ कि आपने जनता से जुड़ने का जो मूल मंत्र है वो क्या बनाया और क्या ऐसा जादू आप करते हैं कि हर बार चुनाव में आपके सामने अपोजिशन पूरी ताकत लगाता है, लेकिन फिर भी आप बरेली की जनता आपको चुन के लोकसभा में भेज देती है?
नहीं, सामान्यतः हम अपने क्षेत्र की जनता के प्रति जवाबदेह हैं।
जी।
हमारी कोशिश रहती है कि हम निश्चित रूप से अपने क्षेत्र में उपलब्ध रहें और मैंने एक आदत डाल ली है कि मैं सामान्यतः प्रत्येक शनिवार और रविवार को अपने क्षेत्र में रहता हूँ और वहाँ पर बिना किसी असुविधा के मैं लगातार सबसे मिलता हूँ और उनके सुख दुख की बात करता हूँ।
जी।
ये एक मुझे लगता है कि एक बड़ा संदर्भ है और हमारा शहर में जो भी आए हमारे पास, चुनाव के बाद वोट देना अलग होता है, पर उसके बाद चाहे कोई आए, क्योंकि मुझे इस बात का फ़ख्र है कि हमारे लोकसभा में 35 परसेंट वे मतदाता हैं जिन्हें मुस्लिम समाज का कहते हैं, वो हमारे पास बहुत प्रेम से आते हैं और बरेली एक धार्मिक रूप से एक मुस्लिम समाज का एक अच्छा प्लेस है।
जी। जी।
वहाँ पर आला हज़रत का निवास है और बरेलवी समुदाय के मानने वाले मुस्लिम समाज में बहुत बड़ी संख्या में लोग हैं और वो अच्छे विचारों के लोग हैं।
जी।
मेरा मानना यह है कि कोई वोट दे या ना दे, पर जब चुना मुझे गया है तो मेरे पास काम को आए और मैं उनका समाधान करूँ।
तो बहुत अच्छी बात है कि जात पात तमाम भावों से उठकर आप लोगों को जोड़े रहते हैं। यही एक वजह है कि बरेली से आप आठ बार लोकसभा सांसद चुन के आ चुके हैं और भारत सरकार में आप श्रम एवं रोजगार मंत्रालय का काम देख रहे हैं। श्रम एवं रोजगार मंत्रालय का महत्व कोरोना के दौरान संपूर्ण लॉकडाउन के कारण बहुत बढ़ गया है। मैं ये आपसे निजी तौर पर ये सवाल जानना चाहता हूँ, पूछना चाहता हूँ कि बहुत बड़े पैमाने पर बेरोजगारी होने जा रही है, साफ-साफ दिख रहा है कि रोजगार बहुत बड़े पैमाने पर छटनी और कटौती होगी, क्योंकि जिस तरीके से दो महीने से माहौल लगभग बना हुआ है, ऐसे में जो एम्प्लॉयर है वो भी अपने कर्मचारियों को रोज़गार देने की दिशा में बहुत ज़्यादा सस्टेन नहीं कर पाएगा, क्योंकि पूरी तरीके से अर्थव्यवस्था जो है डिमांड एवं सप्लाई पे चलती है, सप्लाई बंद जैसी है और वेतन का डिमांड वैसे ही खड़ा रहेगा, तो जाहिर सी बात है कि आगे आने वाले दिनों में आपके मंत्रालय के सामने और चुनौतियां बढ़ने वाली है। इसके लिए क्या आप लोगों ने कोई टास्क फोर्स बनाया है, कोई कमेटी का गठन किया है जो आप लोगों को रिपोर्ट दे कि इस मौजूदा संकट से कैसे निपटा जा सकता है, आगे आने वाले दिनों में जो एम्प्लॉई और एम्प्लॉयर हैं दोनों के हितों का ध्यान कैसे रखा जा सकता है ताकि कुछ समय तक इस पूरी स्थिति को संभाला जा सके?
मेरा मानना है कि आप जो कह रहे हैं ये समस्या है, पर हमारा देश जिस क्षमता का है हम इन सारी समस्याओं से ओवरकम भी होंगे और प्रधानमंत्री जी इस बात को समझ रहे हैं।
जी। जी। जी।
हमने अपने विभाग में रोज़ मीटिंगें और रोज़ वे कमेटियां जिसके माध्यम से रोज़गार के अवसर कम ना हो, लोगों को रोज़गार मिले। एक वास्तव में कंस्ट्रक्शन वे क्षेत्र है कि जिसमें तत्काल रोज़गार मिलता है और चाहे प्रदेश हो चाहे केंद्र हो, हम सब लोग इस काम में लगे हैं। पर जो समस्या आपने बताई है इस बात को हम समझ रहे हैं, इसलिए लगातार राज्यों के संपर्क में भी हैं और लोग, हमारा मजदूर वर्ग बेरोज़गार ना रहे इसकी हम लोग चिंता में हैं। और मुझे लगता है कि जैसी ये हमारा लॉकडाउन पीरियड ख़त्म होगा उसके बाद बहुत तेज़ी से हम काम करेंगे, क्योंकि स्वयं प्रधानमंत्री ने हर मंत्रालय को कहा है कि अपने यहाँ के काम की प्रायोरिटी बनाकर और तत्काल अगले दिन से शुरू करिए। तो 20 तारीख से अगर केंद्रीय कार्यालय खुले हैं तो 20 से ही काम की शुरुआत हम लोगों ने कर दी है। और हमारा मानना है कि अगर बेरोज़गारी को हमने रोकथाम नहीं दी, लोगों को काम नहीं दिया, जो समस्या रहेगी वो हमारे लिए बहुत दिक्कत तलब रहेगी।
जी।
तो हम इस काम में लगे हुए हैं और समस्या आप जो बता रहे हैं वो हम समझ रहे हैं, पर मुझे लगता नहीं कि बहुत जल्दी हम इसको ओवरकम करके काम करेंगे।
सवाल ये उठता है कि एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड के पास बहुत बड़ा फंड होता है, जैसे इस देश में एलआईसी है, एसबीआई है, उसी तरह से प्रोविडेंट फंड जो है वो बहुत बड़ा फंड मोबिलाइजेशन करता है। ऐसी स्थिति में ईपीएफओ से मदद लेने के लिए या उस फंड को रोजगार के क्षेत्र में इस्तेमाल करने के लिए या उसका कोई स्पेशल एलोकेशन करने के लिए कोई इस तरह की चर्चा, कोई इस तरह की नीति?
ना, प्रोविडेंट फंड में जो पैसा रहता है वो पैसा को हम इन्वेस्ट करते हैं और कामों में।
जी जी जी।
पर अभी जैसे तत्काल हम अगले तीन महीने तक मजदूर से वो पैसा नहीं ले रहे हैं और ना मालिक से ले रहे हैं, दोनों का तीन महीने का पैसा भारत सरकार देगी और उस अमाउंट को हम एक सही दिशा में ले जाने का काम कर रहे हैं।
जी। दे रही है।
और ये वास्तव में ये ऐसा कदम है कि ये एम्प्लॉइज़ जो पैसा जमा करता है, इकट्ठा करता है, ये उसके भविष्य में काम आता है। ये ज़्यादा नहीं है हमारे पास, उतना है जितना मजदूर से कटता है और मालिक का, हाँ, वो जमा होता है, उसको इन्वेस्ट करते हैं, इसका हम लोग ब्याज भी देते हैं।
और सरकार उसका अपना हिस्सा देती है।
और मज़दूर को अच्छा ब्याज भी देते हैं, जो इस समय जितने भी वित्तीय संस्थाएँ हैं उनमें सबसे अधिक हम ब्याज देते हैं, इसलिए पैसा हमारे पास ज़्यादा है, सरप्लस है, ऐसा नहीं है।
हाँ, उससे ऊपर देते हैं आप लोग।
पैसे का उपयोग है और उसको एक सही दिशा में ले जाने का काम कर रहे हैं।
काम करते हैं। बहुत अच्छा सर। अगला सवाल सीधे ये बनता है कि आपका मंत्रालय हमेशा जब भी प्रधानमंत्री को रोजगार के मुद्दे पर घेरा जाता है, सीधे श्रम एवं रोजगार मंत्रालय का जो है साइन बोर्ड जो है चैनलों में और अखबारों में चमकने लगता है। प्रधानमंत्री ने खुद संसद में बोला था कि जितने नए रोजगार मिले हैं उसका एथेंटिक डेटा जो है प्रोविडेंट फंड में जो फंड कटता है, ईपीएफओ में जो फंड काटा जाता है, उसका डेटा उन्होंने संसद के पटल पे रखा था। तब से लेके अब तक जब प्रधानमंत्री ने बोला था कि करीब एक करोड़ साठ लाख से ज़्यादा लोगों को, नए लोगों को रोजगार मिला था उस पर्टिकुलर साल में, एक साल डेढ़ साल के भीतर। अब चूंकि लॉकडाउन की वजह से ये संख्या बहुत तेज़ी से गिरेगी भी, तो ऐसी स्थिति में जितने जो बड़े रोजगार देने वाले लोग हैं, जो बड़ी कंपनियों के मालिक हैं, जो हज़ारों हज़ार में रोजगार देते हैं, उन कंपनियों के मालिकों के साथ कोई बैठक आपने की या आप भविष्य में बैठक करने वाले हैं कि भाई उनको एक सॉलिडरिटी दी जा सके, एक भरोसा दिया जा सके कि भाई आप घबराइए नहीं, सरकार आपके साथ है?
नहीं, वो तो लगातार हम संपर्क में हैं, बात कर रहे हैं, लोग मिलने आ रहे हैं। पर मैं आपको अगर बताऊं, जब हमारी सरकार आई थी तब संगठित मजदूरों की संख्या सात करोड़ के आसपास थी और जो प्रक्रिया आगे हमने चालू की है तो अब इस समय संगठित मजदूरों की संख्या नौ करोड़ के आसपास है।
जी, जी,
ये बताता है कि वास्तव में पिछले चार पाँच वर्षों में संगठित मजदूरों की संख्या में लगातार बढ़ोतरी हुई है और संगठित मजदूर की संख्या और बढ़े, हम इस चिंता में भी हैं।
इजाफा हुआ है।
और इस समय जो दौर चल रहा है, लगातार जैसा प्रधानमंत्री जी ने कहा है कि हम अपना एक एजेंडा बनाएं, एजेंडा बनाकर लोगों से बात करें और कहाँ-कहाँ कौन-कौन से कदम उठाए जा सकते हैं उसके हिसाब से मिलकर काम करें। रोज़गार के अवसर नंबर एक कम ना हो, नंबर दो अगर कहीं कोई समस्या है तो हम मिल बैठकर उसका समाधान करें।
जी,
तो कल ही मैं ऑफिस में बैठा था, कल ही मैंने कई लोगों को बुलाया था क्योंकि कल मुझको मिलने आए थे जो आगरा में जूता उद्योग में जो लोग काम करते हैं, जो लेबर इसमें जाते हैं, वो उनकी समस्या समझ में आ रही है।
जी, किल जी,
उनका मानना यह है कि अगर बिजनेस हमारा ख़त्म हो रहा है तो अंतर्राष्ट्रीय हिसाब से भी उनका मामला कमज़ोर पड़ेगा, क्योंकि एक इनकी एक साइकिल होती है।
बहुत एक्सपोर्ट का बहुत बड़ा काम है।
हाँ, तो इसलिए उस सब की भी हमने बैठकर बात करी। इसके अलावा भी और कल एक ग्रुप और मिलने आया था।
जी,
तो हम लगातार इस संपर्क में हैं कि वास्तव में इस प्रकार के रोज़गारों में कमी और कमी में सुधार किस ढंग से हम लोग मिलकर करें, ये चिंता कर रहे हैं। तो मुझे लगता है कि आदरणीय प्रधानमंत्री जी की रुचि में है, हम बहुत जल्दी इन समस्याओं को ओवरकम भी करेंगे और इस जो बीमारी है, इस बीमारी को जैसी हम लोग जल्दी जल्दी समाप्त करते हैं तो हम इसी काम में लग रहे हैं, अपनी प्रायोरिटी तय करें कि रोज़गार के अवसर नंबर एक कम ना हो, नंबर दो रोज़गार के अवसर बढ़ें और कोई समस्या ना हो।
जी।
ये बात हमारी चिंता की है और उसके हिसाब से हम मिलकर काम कर रहे हैं।
आपकी जाहिर सी बात है, चूँकि इतने बड़े मंत्रालय का कार्यभार संभाल रहे हैं तो प्रधानमंत्री जी से अक्सर आपकी बातचीत होती रहती होगी, आप लोग कैबिनेट की बैठक में भी जाते होंगे। प्रधानमंत्री का पूरा विजन एक तो रोजगार बढ़ाने का है, संगठित असंगठित क्षेत्र के मजदूरों को एक बेहतर जीवन देने का है, लेकिन फिर भी प्रधानमंत्री से आपकी बातचीत होती है आप अपने मंत्रालय को लेकर के, तो उनकी मुख्य चिंता का विषय क्या होता है और उनका डायरेक्शन और सुझाव क्या होता है?
नहीं, वास्तव में इतना बड़ा देश और रोज़गार एक पहला मुद्दा होता है।
जी।
अगर आदमी खाली रहता है तो फिर वो हर किस्म की बातें सोच सकता है। तो मुझे लगता है कि रोज़गार के ज़्यादा से ज़्यादा अवसर कैसे बने, मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री चिंता का मुख्य विषय यह रहता है। हम सब लोग उसके हिसाब से मिलकर काम करते हैं। मुझे लगता है कि जो भी आता है उसको कोई असुविधा भी नहीं होती और कैसे हम उसके काम का समाधान करें, ये हमारी रुचि का विषय रहता है।
तीन राज्य हैं जो सबसे ज़्यादा असंगठित क्षेत्र के मजदूर एक तरह से कॉन्ट्रैक्टरों को देते हैं या वहाँ से मजदूर मंगाए जाते हैं या कॉन्ट्रैक्टर लेके आते हैं, जिसमें नंबर एक उत्तर प्रदेश है, बिहार है, उड़ीसा है, मध्य प्रदेश है और पश्चिम बंगाल है। ये उत्तर प्रदेश, बिहार और उड़ीसा, उसके बाद पश्चिम बंगाल और मध्य प्रदेश, ये पांच राज्य हैं। आप क्या सोच रहे हैं कि आगे, चूंकि ये पहली बार ऐसी समस्या आई है, तो असंगठित क्षेत्र के मजदूरों को एक बेहतर कनेक्टिविटी देने के लिए, सरकार से बेहतर तरीके से उनसे संवाद स्थापित करने के लिए कोई नया विभाग आपके मंत्रालय के अंदर बने या कोई नया तरीके से कोई कमेटी बने या कंट्रैक्टरों के लिए कोई जवाबदेही तय किया जाए कि अगर कभी कोई ऐसी कंटीजेंसी आ जाए, इमरजेंसी आ जाए, तो कम से कम सारे मजदूरों को एक साथ संदेश दिया जा सके, संपर्क किया जा सके। क्योंकि जनधन खाता अगर किसी कोई मजदूर बम्बई में काम कर रहा है तो उसका जनधन खाता पश्चिम बंगाल में है, उत्तर प्रदेश के किसी गाँव में है, बिहार के किसी गाँव में है। तो हालांकि कोर बैंकिंग के जरिए ये सुविधा है कि कोई भी कहीं भी पैसा निकाल सकता है, लेकिन फिर भी उनका परिवार, उनसे कनेक्टिविटी, उनसे संपर्क, तो आप लोग नहीं सोच रहे हैं कि कोई एक ग्रिड बना करके असंगठित क्षेत्र के मजदूरों का डेटा एक जगह करके और एक पर्टिकुलर श्रम रोजगार मंत्रालय के अंदर एक विभाग हो जो इसकी देखभाल करे?
आप सही कह रहे हैं कि वैसे प्रधानमंत्री जी की रुचि थी और एक डाटा बने असंगठित मजदूरों का, ये हम लोगों की रुचि में पहले से ही विषय था।
जी। जी।
अब ये समस्या आ गई तो एक सारी बातों में अभी रोकथाम हो गई है। पर हमें लगता है कि मजदूर चाहे कहीं भी काम कर रहा हो, जैसे हमने एक समस्या करी है प्रोविडेंट फंड में, अगर उसका कटता है तो वो चाहे देश के किसी हिस्से में चला जाए, उसका फंड का पैसा ख़त्म भी नहीं होता है और वो जोड़ा हुआ माना जाता है, चाहे कहीं भी चला जाए, अगर नौकरी छोड़ दे उसके बाद भी जुड़ जाएगा।
जी।
और उसके हिसाब से हम लोग मिलकर काम भी कर रहे हैं। पर ये एक बड़ा सेक्टर है और इस सेक्टर में मज़दूर की चिंता, क्योंकि हमारे यहाँ काम करने का तरीका दूसरा है।
जी।
दो महीने वो खेत में काम करता है मज़दूर, दो महीने फिर वो बिल्डिंग बनाने में काम करता है, उसके बाद फिर किसी और काम के लिए चला जाता है।
जी।
तो ये एक ऐसी स्थिति है कि इसमें कहाँ कितना पैसा मिलता है, कहाँ कैसा मिलता है, उसके खाते में एडजस्टमेंट हो जाए। ये प्रक्रिया ऐसी लंबी है कि हम इसको एक सही ढंग से निस्तारित करने का काम कर रहे हैं। मुझे लगता है कि ये दौर तीन महीने का हमें इस बात के लिए भी दिशा देगा कि अब कैसे पूरे देश के मजदूरों को एक रूपता और एक लाइन पर लाने की दिशा में करें। और ये हमारे लिए जो निगेटिविटी दिखाई दे रही है, ये पॉजिटिवनेस में बनकर काम करे, प्रधानमंत्री जी का सोच यही है।
सुरेश तेंदुलकर कमेटी की रिपोर्ट आई होगी, चूँकि श्रम रोजगार मंत्री आप हैं तो आप भी जानते होंगे, जिसमें उन्होंने ये बताया था कि जो असंगठित क्षेत्र का मजदूर है दिन भर में कभी बीस रुपये, तीस रुपये, पचास रुपये तक कमा लेता है और वो एक बार अगर बीमार पड़ता है तो कम से कम पाँच साल तक उसका पूरा परिवार कर्जे में रहता है। ऐसी स्थिति में मनरेगा के जरिए मजदूरों के जीवन स्तर को उठाने का काम तो किया गया है, लेकिन वो संख्या अभी उतनी ज़्यादा नहीं है। कुल मिलाकर देश में पाँच करोड़ लोग ही हैं जो उस सीमा के अंतर्गत आते हैं। तो जो बाकी मजदूर हैं, अब इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के साथ हम भी मेंबर हैं और वो रिपोर्ट आई है कि 40 करोड़ लोग फिर भी अत्यंत गरीबी रेखा के नीचे फिर से सरक गए, क्योंकि उनका जो जीवन स्तर सरकार ने उठाया था वो इस टाइम में और ज़्यादा मिजरेबल हो गया और ज़्यादा कठिन हो गया है। तो उनको आर्थिक रूप से लाभ पहुंचाने के लिए जाहिर सी बात है सरकार पैसा तो नहीं देगी, लेकिन नीतियां सरकार बनाती है जिसमें उनको बहुत फ़ायदा होता है। तो पाँच करोड़ परिवारों के ऊपर उस आमदनी को ले जाने के लिए जो मनरेगा है उसके तहत कवरेज बढ़ाने के लिए इस बारे में कोई बातचीत हुई हो, इस बारे में कोई निर्णय हुआ हो?
ना, ये बात आपकी ठीक है और आप ध्यान करें तो प्रधानमंत्री जी ने ये कदम स्वास्थ्य के हिसाब से अलग से ही उठाया हुआ है।
जी।
गरीब मजदूर, मजदूर नहीं, गरीब व्यक्ति जो भी कोई क्यों ना हो, वो अगर जुड़ा हुआ है तो पाँच लाख रुपए तक की उसके इलाज की चिंता भारत सरकार करेगी और वो उसका लाभ लोगों ने उठाना शुरू कर दिया।
जी। करेगी।
अब उसके साथ हम इसको जोड़ दें, ये प्रक्रिया चल रही है और बात हो रही है कि वास्तव में देश का कोई भी मजदूर उपयुक्त इलाज के अभाव में न रह जाए।
जी।
मुझे लगता है ये बहुत बड़ा कदम है और दुनिया में शायद ऐसी स्थिति शायद ही इस ढंग से हो कि बिना कोई पैसा दिए। और जब हम कहते हैं बारह रुपये आप खाली दीजिए, बारह रुपये देने पर आपका इलाज और आपका एक्सीडेंट और उसकी सारी चिंता भारत सरकार करेगी तो लोगों को आश्चर्य होता है। पर वास्तव में ये हमारे देश के प्रधानमंत्री का सोच है, वो इन सारी बातों को ध्यान भी देते हैं और उसका कैसे आवश्यक निराकरण हो उसकी चिंता करते हैं।
अभी प्रधानमंत्री के निर्देश पर थोड़े थोड़े फंड जो है महिलाओं के खाते में डाले गए, जिसमें करीब 611 करोड़ रुपए की लागत आई, 431 करोड़ रुपए प्रधानमंत्री के निर्देश पर कुछ गरीब और जो मजदूरों को दिया गया। इस सब जो पैसे बांटे गए, इससे कितने लोगों को लगभग फ़ायदा मिला होगा?
मुझे लगता है कि जो खाद्यान्न बांटा गया और जो हर महिला के खाते में पाँच सौ रुपये प्रतिमाह तीन महीने तक डाले गए, एक भी व्यक्ति शिकायत करने नहीं आ रहा है।
जी। जी।
सब संतुष्ट है, सब तारीफ कर रहे हैं कि वास्तव में हमें कष्ट है और कष्ट के समय में आपने जो हमारी चिंता करी है इसका कोई हमारे पास जवाब नहीं है। बस केवल लोग प्रधानमंत्री जी को इतनी ज़्यादा दुआएँ दे रहे हैं कि वो लग, वो अंदाज़ा नहीं लगा रहे हैं कि भारत सरकार इतना पैसा कहाँ से ला रही है और कैसे खर्च कर रही है, और उनकी प्रारंभिक असुविधाएँ हम लोग दूर करने का काम कर रहे हैं।
चूँकि सहारा समय national चैनल पे आप जुड़े हुए हैं, मैं चाहूँगा कि आप भारत के श्रम एवं रोजगार मंत्री हैं, हमारे चैनल के माध्यम से करोड़ों करोड़ों लोग इस चैनल को देखते हैं। देश के असंगठित क्षेत्र के मजदूरों को कोई संदेश दीजिए ताकि चैनल देख के वो समझें कि हमारे श्रम रोजगार मंत्री भी हमारी चिंता कर रहे हैं।
मैं आपके माध्यम से सभी मजदूर भाई बहनों को और ख़ास तौर से असंगठित क्षेत्र के भाई बहनों को बहुत बहुत आज के इस अवसर पर बधाई देना चाहूँगा। उसके पीछे कारण है क्योंकि इस संकट के दौर में मजदूरों ने जो चिंता की, और मैं ध्यान करता हूँ कि मजदूरों ने कहीं भी असंतोष व्यक्त नहीं करा। ये अलग बात है, एक आध स्थान पर अगर किसी ने कोई गलत जानकारी मजदूर को दे दी तो कुछ असुविधा सामने हुई, पर वास्तव में उन्होंने इस संकट की घड़ी में सरकार का साथ दिया और ख़ास बात यह कि प्रधानमंत्री जी की बातों पर भरोसा और विश्वास किया। हम मैं इतना ही कह सकता हूँ कि आपकी चिंता हमारी सरकार कर रही है और हम आपके सुख दुख के भागीदार हैं। मैं सारे असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले भाई बहनों से आग्रह करूँगा, उन्हें कोई भी समस्या हो या ऐसी कोई बात हो कि लगे कि इसका समाधान होना चाहिए, हमारे यहाँ अगर आप लिखकर भेजेंगे तो उसका एक सही उत्तर भी मिलेगा और एक समाधान भी हम लोग मिलकर करेंगे। वैसे अभी हमने पूरे देश के 20 स्थानों पर हर प्रदेश के श्रम विभाग के अधिकारियों को जिम्मेदार ठहराया है कि संगठित या असंगठित क्षेत्र की कोई भी समस्या है उसको एक समय सीमा के अंदर रहकर समाधान करें।
और हमारी चिंता है कि मजदूर भाई बहन को कोई असुविधा ना हो, जो वास्तव में उसे शिकायत का मौका मिले। पर यह अवश्य है कि अब हम मजदूर की समस्याओं के प्रति जागरूक हैं और समय सीमा पर उसका समाधान कर रहे हैं। तो मैं सहारा समय के माध्यम से आप सभी श्रोताओं को बहुत बहुत शुभकामनाएँ और जिस प्रकार से सभी साथियों ने मिलकर इस त्रासदी में निपटने का काम किया है, ये सब आप लोगों का सहयोग और योगदान है। मेरा आग्रह है कि आप भरोसा रखिए, प्रधानमंत्री जी जो कदम उठा रहे हैं आम आदमी के हित को ध्यान में रखकर उठा रहे हैं और किसी को कोई समस्या का मौका नहीं मिलेगा, इतना ही मैं आश्वासन दे सकता हूँ।
गंगवार साहब, आपका बहुत बहुत धन्यवाद सहारा समय से बात करने के लिए। तो ये थे संतोष गंगवार जी, जो भारत सरकार के श्रम एवं रोजगार मंत्रालय का काम संभालते हैं। प्रधानमंत्री के द्वारा दिए गए नीति एवं निर्देशों का सही तरीके से पालन करवाते हैं और इस समय जो सबसे बड़ा संकट और सबसे बड़ी जिम्मेदारी इनके मंत्रालय पर है, क्योंकि इनके जिम्मे हैं करीब उनचास करोड़ लोग, जो 40 करोड़ असंगठित क्षेत्र के मजदूर हैं। इसके अलावा 9 करोड़ ऐसे लोग हैं जो घुमंतु जातियों से संबंध रखते हैं और वो भी कहीं ना कहीं छोटा-मोटा काम घूमते फिरते करते रहते हैं। उनके लिए नीतियां बनाने का, उनके सपनों को सही तरीके से ज़मीन पर उतारने का और सरकार की हिस्सेदारी को उनके जीवन में तय करने का जिम्मा संतोष गंगवार जी के कंधों पर है, जिस जिम्मेदारी को वो बखूबी से निभा रहे हैं। सहारा न्यूज़ नेटवर्क उनको इसके लिए शुभकामनाएं देता है और बातचीत का सिलसिला हम यहीं समाप्त करते हैं। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। सहारा प्रणाम।